नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। हमारा आज का विषय है हिंदी भाषा प्रयोग के विविध रूप। इसके अंतर्गत हमने बोली और मानक भाषा के बारे में पहले पढ़ लिया था। आज हम करेंगे राजभाषा, राजभाषा के रूप में हिंदी, राष्ट्रभाषा व राजभाषा और राष्ट्रभाषा में अंतर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे कि राजभाषा, राजभाषा किसे कहते हैं, राजभाषा क्या होती है, उसका स्वरूप कैसा है, उसकी क्या-क्या विशेषताएं रहती हैं, ये हम सिलसिलेवार करके एक-एक चीज़ को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, राजभाषा दो शब्दों के योग से बना है, राज और भाषा। कहने का मतलब क्या है कि ऐसी भाषा जो राज की भाषा हो, अर्थात राजकीय भाषा हो, ठीक है, या फिर यूं कहें कि जो सत्ता की भाषा है, मतलब जिस भाषा में सरकारी कामकाज किए जाएं उसे क्या कहा जाता है, उसे ही राजभाषा कहा जाता है। क्लियर है दोस्तों? अब देखिए कि जिस प्रकार मनुष्य अपने भावों और विचारों को अभिव्यक्त कर, करने के लिए किसी विशिष्ट भाषा का प्रयोग करता है, उसी प्रकार एक राष्ट्र भी अपने सरकारी कामकाज संपन्न करने के लिए भाषा के एक विशिष्ट रूप को ग्रहण करता है और भाषा का यही विशिष्ट रूप राजभाषा के नाम से जाना जाता है। देखिए, कहने का मतलब क्या है कि जिस तरह से एक व्यक्ति अपने मन के भावों को अभिव्यक्त करने के लिए क्या करता है, भाषा का प्रयोग करता है, वो ठीक वैसे ही जो राष्ट्र या देश है वो अपने सरकारी काम को करने के लिए क्या करता है, एक विशिष्ट भाषा का क्या करता है, प्रयोग करता है, है ना। तो उसी विशिष्ट भाषा को दर्जा दिया जाता है राजभाषा का। क्लियर है दोस्तों? तो कहने का मतलब ये है कि जो राजभाषा होती है वो भाषा क्या, कैसी भाषा होती है, मतलब जो सरकारी कामकाज में प्रयोग में लाई जाती है। क्लियर है दोस्तों? आगे देखिए कि संविधान द्वारा स्वीकृत सरकारी कामकाज की भाषा ही राजभाषा कहलाती है। मतलब कि जो राजभाषा होती है उसको स्वीकृति किसकी दी जाती है, संविधान के द्वारा। ठीक है, आगे हम देखेंगे कि जो राष्ट्रभाषा है उसमें संविधान की ऐसी कोई स्वीकृति लेना अनिवार्य नहीं है, लेकिन राजभाषा के लिए संविधान की स्वीकृति आवश्यक है। उसके अंतर्गत उसके प्रावधान, संविधान के अंतर्गत उसके लिए प्रावधान होते हैं, किसके लिए, राजभाषा के लिए। ठीक है, तो जब उसको संविधान के द्वारा स्वीकृति मिलती है तभी वो क्या बनती है, राजभाषा बनती है। क्लियर है दोस्तों? अगला देखिए कि राजकाज की भाषा होने के कारण इसे राजकीय भाषा, जैसे कि मैंने पहले ही कहा, कह दिया था कि ये राजकीय भाषा होती है, राजकाज मतलब जो जितने भी काम होते हैं उसमें, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, राजकीय भाषा कहा जाता है। फिर देखिए राजाओं के समय में क्या होता था कि इसको दरबारी भाषा कहा जाता था। देखिए क्लियर हो रहा है कि अब ये सत्ता की, हमने जैसे बात कही पहले कि ये सत्ता की भाषा है, मतलब एक तरह से सरकार की भाषा है, है ना। तो राजाओं के समय में इसको क्या नाम दिया जाता था, दरबारी भाषा, जो दरबार में प्रयोग में लाई जाती थी। दूसरा अगला है देखिए, मानक स्वरूप होने के चलते इसके साथ छेड़छाड़ या बदलाव आसानी से संभव नहीं हो पाता।
मानक स्वरूप मतलब शुद्ध, इसका जो परिनिष्ठित रूप होता है, उसी के चलते क्या होता है कि इसमें हम छेड़खानी नहीं कर सकते। और न ही आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग राजभाषा का इस्तेमाल नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि राजभाषा का जो रूप है वो मानक रूप है और आम जनमानस उस मानक, उस शुद्ध, उस परिनिष्ठित हिंदी से बहुत दूर है, इसलिए इसमें छेड़खानी ज़्यादातर देखने को नहीं मिलती और इसमें बदलाव भी आसानी से संभव नहीं हो पाते। तो ये था राजभाषा की राजभाषा क्या होती है, कैसे उसका अलग स्वरूप है या फिर उसको संविधान के द्वारा स्वीकृति दी जाती है या नहीं दी जाती है, ये सब चीज़ें हमने देखी कि राजभाषा क्या है। क्लियर है दोस्तों? आगे देखते हैं कि राजभाषा के रूप में हिंदी कैसी है, उसको हम देख लेते हैं। ये कहता है कि भारत में समय के साथ साथ राजभाषा में परिवर्तन होता रहा। प्रारंभ में संस्कृत, पाली, प्राकृत राजभाषा रही, जबकि मुगलों के समय फारसी तो अंग्रेजों के समय अंग्रेजी को ही ये सम्मान प्राप्त हुआ। परंतु इस पूरे समय में प्रत्येक भारतवासियों को एकता के सूत्र में पिरोने का काम हिंदी भाषा ने किया। देखिए दोस्तों, कहने का मतलब क्या है कि जैसे मैंने पहले भी कहा कि भाषा जो क्या है वो निरंतर गतिशील है, परिवर्तनशील है, समय के साथ बदलती रहती है। लेकिन अगर हम हिंदी भाषा की बात करें, हमारे भारतवर्ष में क्या हुआ, जितने भी शासक रहे उन सबने क्या किया, अपनी अपनी भाषा को राजकीय भाषा बनाने की कोशिश की। लेकिन बावजूद इसके जो हिंदी थी, जो प्राचीन समय में संस्कृत के रूप में थी, पाली में थी, प्राकृत में थी, अपभ्रंश में मतलब उसका थोड़ा थोड़ा परिवर्तन आता रहा। लेकिन अन्य जो फारसी और अंग्रेज़ों ने जिस भाषा को राजकीय भाषा बनाया, ऐसे समय में भी जो संस्कृत से चली आ रही हिंदी तक जो एक विकास क्रम था, उसने क्या किया, आम जनमानस को उसी भाषा ने जोड़ने का काम किया। क्यों? क्योंकि वो यहाँ के लोगों की अपनी ही भाषा थी। क्लियर है दोस्तों? तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, हिंदी भाषा को ही आत्मसात किया। ठीक है, हिंदी भाषा में ही अपना व्यवहार रखा। तो कालांतर में हिंदी भाषा का प्रयोग, कालांतर का मतलब कि समय के साथ साथ क्या होता गया कि हिंदी भाषा का जो प्रयोग होता प्रयोग होता रहा वो कहाँ कहाँ होता रहा, देखिए साहित्य, पत्रकारिता, खेल जगत और कार्यालयों की भाषा के रूप में होने लगा। और जैसे जैसे समय बीतता गया, हिंदी भाषा जैसे भारत स्वतंत्रता की दहलीज पर पहुंचता गया, तो क्या हो गया कि जो हिंदी भाषा थी उसका प्रयोग हर क्षेत्र में किया जाने लगा, चाहे साहित्य के क्षेत्र में हो, चाहे खेल जगत के क्षेत्र में हो, चाहे पत्रकारिता, रेडियो, टीवी, आप देखेंगे हर जगह हिंदी भाषा का बोलबाला होने लग गया था। और इसी के चलते भारत की स्वतंत्रता के पश्चात 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा की मान्यता प्रदान की गई। बहुत इंपॉर्टेंट डेट है ये, देखिए 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास। तो 14 सितंबर को ही हम इसी के चलते क्या मनाते हैं, फिर उसके बाद हिंदी दिवस भारतवर्ष में 14 सितंबर को मनाया जाता है हिंदी दिवस। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन राजभाषा की मान्यता प्रदान की गई थी संविधान में। किसको? हिंदी को। क्लियर है दोस्तों? लेकिन अगर हम विश्व स्तर पर इसकी बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये है 10 जनवरी। तो ये भी हमें याद होना चाहिए दोस्तों कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कब मनाया जाता है इसको, 10 जनवरी को। क्लियर है? तो चलिए ये तो हो गया कि राजभाषा के रूप में हिंदी कैसे कैसे बनी। ठीक है, अब आता है कि इसका जो स्वरूप है, राजभाषा का जो स्वरूप है वो कैसा है। जैसे कि हमने कहा कि स्वतंत्रता के पश्चात क्या हो गया कि हिंदी भाषा के लिए हिंदी को जो है राजभाषा का दर्जा प्राप्त हो गया। ठीक है, लेकिन उसके बाद क्या कहते हैं कि जो राजभाषा इसको बनाया गया तो संविधान के किन अनुच्छेदों में इसके लिए प्रावधान किया गया, मतलब संविधान के ऐसे कौन से अनुच्छेद है जहां पर राजभाषा का हमें वर्णन मिलता है। तो देखिए इसके लिए 343 से 351 तक के जो अनुच्छेद हैं इसमें राजभाषा हिंदी का हमें क्या मिलता है, वर्णन मिलता है। ठीक है, तो अलग अलग अनुच्छेद हैं, इनको हम आगे वाली वीडियो में देखेंगे कि किस अनुच्छेद में कौन सी बात कही गई है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार इससे प्रश्न पूछ लिया जाता है, यूजीसी नेट के एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है कि कौन से अनुच्छेद में कौन सी बात कही गई है। तो इनको हम विस्तार से आगे देखेंगे। क्लियर दोस्तों? अब देखते हैं कि राजभाषा का जो स्वरूप है वो कैसा है। देखिए सबसे पहले तो जो राजभाषा ये बनी, ठीक है, संविधान सभा में भारतीय संविधान के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा घोषित करने का प्रस्ताव गोपाल स्वामी अयंगर ने रखा था। तो सबसे पहले किसने रखा था प्रस्ताव, कई बार पूछा जा सकता है ये भी कि संविधान सभा में भारतीय संविधान के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा घोषित करने का प्रस्ताव किसने रखा था, तो गोपाल स्वामी अयंगर जी ने ये रखा था। तो बहुत महत्वपूर्ण नाम है ये भी, गोपाल स्वामी अयंगर। तो ये दक्षिण भारत के एक नेता थे। कहाँ के थे? दक्षिण भारत के। क्लियर है? अगला है कि हिंदी के जिस रूप को राजभाषा स्वीकार किया गया है वह वस्तुतः खड़ी बोली हिंदी का ही परिनिष्ठित रूप है। देखिए हम पहले से प्रारंभ से ही पढ़ रहे हैं कि जो हिंदी है उसको माना जाता है खड़ी बोली हिंदी का ही मानक रूप। ठीक है, और जो हमारी राजभाषा है वो भी कौन सी है, वो ही स्वीकार किया जाएगी, वो खड़ी बोली हिंदी का ही मानक रूप है, शुद्ध रूप है या परिनिष्ठित रूप है जो राजभाषा हिंदी है। क्लियर है दोस्तों? अगला आता है देखिए कि अगर राजभाषा हिंदी के स्वरूप की बात की जाए तो संविधान में यह वर्णित है कि इसकी शब्दावली मूल संस्कृत से ली जाएगी व गौण रूप से सभी भारतीय भाषाओं व विदेशी प्रचलित शब्द भी अंगीकृत किए जाएंगे। देखिए ये इसका स्वरूप है। कहते हैं कि इसमें क्या होगा, ये संविधान में वर्णन है कि जो हमारी राजभाषा है, जो हिंदी भाषा की जननी है संस्कृत, उसके मूल शब्द ही इसकी शब्दावली में लिए जाएंगे और गौण रूप से मतलब कम रूप से जो भारत की कुछ एक भाषाएं हैं, जैसे भारत की जो भाषाएं कितनी, आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को शामिल किया गया है, मतलब उनके जो कुछ एक शब्द हैं और विदेशी भाषा के जो प्रचलित शब्द हैं उनको भी राजभाषा के अंतर्गत अंगीकृत किया जाएगा। आप देखेंगे कि अंग्रेजी के शब्द, फारसी के शब्द जो है हिंदी में बहुत सारे हैं, ठीक है। तो वो क्या हैं? वो हैं विदेशी शब्द। जैसे हमारे भारतीय भाषाओं के कुछ शब्द हैं उनको भी अंगीकृत किया गया है। फिर खड़ी बोली परिनिष्ठित हिंदी के तो हैं ही हैं, तो ठीक है। ये है इसका स्वरूप कि कैसे कैसे इसको बनाया गया है। देखिए अलग अलग भाषाओं के शब्द इसमें समाहित हैं। अगला है कि राजभाषा जनमानस की भाषा न होकर प्रशासन व प्रशासक के बीच एक सेतु का कार्य करती है, पुल का काम करती है। तो राजभाषा जनमानस की भाषा न होकर, देखिए ये है सबसे बड़ी बात यह है कि राजभाषा क्या है, वो जनमानस की भाषा नहीं है, वो सिर्फ शिक्षित वर्ग की या यूं कहें बुद्धिजीवी वर्ग की भाषा है, जो प्रशासन और प्रशासक के बीच क्या करती है, एक कड़ी का काम करती है। देखा होगा आपने कि बहुत सारे जो सरकारी कार्यालयों की भाषा है आम लोगों की वो समझ से बाहर होती है, इसलिए इसको कहा जाता है बुद्धिजीवियों की भाषा या फिर शिक्षित वर्ग की भाषा या प्रशासक वर्ग की भाषा। क्लियर है दोस्तों? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे भी काम आएगा कि जब हम राजभाषा और राष्ट्रभाषा में अंतर करेंगे तो, तो हम यहाँ वहाँ भी इस चीज़ को अच्छे से पढ़ेंगे। क्लियर है? अगला है कि राजभाषा हिंदी कार्यालयों में प्रयुक्त होकर कार्यालय हिंदी, सरकारी हिंदी व प्रशासनिक हिंदी आदि नामों से अपना नया स्वरूप प्राप्त करती है। देखिए अब हम स्वरूप की बात कर रहे हैं, जैसे कि जब राजभाषा हिंदी अगर कार्यालयों में प्रयुक्त होने लग गई तो इसको हमने कार्यालय हिंदी नाम दे दिया, तो कार्यालय किसके अंतर्गत आता है? सरकार के अंतर्गत, इसलिए इसको, इसको सरकारी हिंदी भी नाम दिया गया। और ये जो सारी चीज़ें ये किसके अंतर्गत हैं? प्रशासन के अंतर्गत है, इसलिए इसको प्रशासनिक हिंदी आदि नामों से भी इसको जाना जाने लगा। क्लियर है दोस्तों? तो ये हो गया राजभाषा का स्वरूप। आगे हम देखते हैं राजभाषा हिंदी जो है उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, इसकी जो सबसे बड़ी विशेषता है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि राजभाषा के बारे में आपको कुछ एक पंक्तियां दी होंगी, कुछ एक उनमें से सही हो सकती हैं, कुछ एक गलत हो सकती हैं, तो हमें उन सब चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए इसमें। और खासकर Nta ugc net के एग्जाम में इस तरीके के ही प्रश्न पूछे जाते हैं जिसमें तीन चार पंक्तियां आपको दी होंगी, या तो उसमें से दो गलत होंगी या दो सही होंगी, उनको आपने देखना है। क्लियर है दोस्तों? तो ये देखिए सबसे पहली जो विशेषता है, देखिए वो कहता है कि अभिधा शब्द शक्ति का प्रयोग। तो सबसे पहले तो हमें अभिधा शब्द शक्ति को समझना पड़ेगा। इस चीज़ को हम विस्तार से आगे अपने आने वाली अगली इकाई में भी देखेंगे, जो हमारी काव्यशास्त्र वाली इकाई, वहाँ पर हम शब्द शक्तियों के बारे में पूरा पढ़ेंगे। यहाँ मैं छोटा सा हल्का सा आपको बता देता हूँ कि अभिधा शब्द शक्ति का अभिप्राय है कि जो बात जैसी है उसको साधारण शब्दों में, कम शब्दों में अभिव्यक्त करना, वो क्या है? वो है अभिधा शब्द शक्ति। मतलब आप देखेंगे जैसे निराला ने बोला है ना, वह तोड़ती पत्थर, देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर, इसका आप अलग अर्थ नहीं ले सकते।
मतलब स्पष्ट है, साधारण शब्दों में उसने लिख दिया कि वह तोड़ती पत्थर, इसको आप अलग थोड़ी ना बोल सकते हैं, वो पत्थर ही तोड़ रही है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगर आप देखेंगे कि यार, अगर आप देखेंगे जैसे एक शब्द है, एक वाक्य लेते हैं हम या एक दोहा लेते हैं, तो उसमें हम देखते हैं कि उसके अलग अर्थ निकल निकल जाते हैं, है ना। तो कहने का मतलब क्या है कि जो अभिधा शब्द शक्ति होती है उसमें बिल्कुल साधारण शब्दों में बात को कहना, उसमें कोई दूसरा अर्थ ना निकले। जैसे साहित्यिक हिंदी में हम क्या देखते हैं कि उसके कई अर्थ निकलते हैं, जैसे हम दोहे का फिर भावार्थ भी कर देते हैं ना कि कहने का अभिप्राय ये है, है ना। तो ऐसा इसमें नहीं होता, इसमें सीधे क्या होता है कि साधारण शब्दों में, कम से कम शब्दों में अभिव्यक्ति प्रदान की जाती है कि ये है कहने का मतलब। तो ये राजभाषा की सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है। अगला देखिए एकार्थता। तो जब अभिधात्मकता होगी तो एकार्थता का होना स्वाभाविक है। एकार्थता का मतलब है कि एक ही अर्थ जिस चीज़ का निकले, जैसे मैंने पहले आपको चीज़ कही कि उसका क्या है, एक ही अर्थ निकले जिस शब्द का। क्लियर है। अगला है निर्व्यक्तिकता। तो निर्व्यक्तिकता से देखिए क्या समझते हैं कि इसमें ये जो, जैसे कि हमने पहले कहा, ये प्रशासन और प्रशासक के बीच के एक सेतु का काम करता है। तो इसमें व्यक्ति जो है वो एक तरीके से क्या होता है, गौण हो जाता है, वो अपनी ओर से कुछ भी नहीं कह सकता, कहता, वो जो कुछ भी कहता है। मान लीजिए एक सेक्रेटरी है, वो एक पत्र लिख रहा है या कोई सूचना जारी कर रहा है, तो वो क्या कर, लिखता है कि सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है, है ना। वो ऐसा तो नहीं बोलेगा कि सिर्फ इस व्यक्ति को या मैं सबको सूचित करता हूँ, नहीं, सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है, ठीक है। तो इसको कहते हैं कि यहाँ पर व्यक्ति जो है वो मायने नहीं है, लेकिन जो सरकार है, जो प्रशासन है, वो उसकी ओर से बोल रहा होता है, तो इसको कहते हैं निर्व्यक्तिकता, ठीक है दोस्तों। अगला देखिए, एक शब्द के कई पर्याय। जो जैसे मैंने पहले अभिधात्मकता पढ़ी ना कि स्पष्ट है, तो इसी को चीज़ को सरल करने के लिए क्या है कि एक शब्द के बहुत सारे पर्याय दे दिए हैं, कई शब्द जिसको हम बोलते हैं। जैसे देखिए न्यायालय है तो उसको कोर्ट भी कहेंगे, कचहरी भी कहेंगे और अदालत भी कहेंगे। तो ये क्या है, ये भी राजभाषा हिंदी की एक विशेषता है कि एक शब्द के इसमें कई पर्याय मिल जाते हैं, फिर जिसको जो ठीक लगे वो अपनी सुविधा अनुसार उस शब्द को रख लेता है। देखिए जैसे कार्यालय है तो इसको दफ्तर भी कहेंगे, ऑफिस भी कहेंगे, क्लियर है। शपथ पत्र, शपथ पत्र तो इसका देखिए हलफनामा, एफिडेविट, क्लियर है। अगली जो विशेषता है वो है संक्षेपों का प्रयोग। तो देखिए बोलचाल की भाषा में हम संक्षेपों का प्रयोग कभी नहीं कर सकते। अगर हमने उत्तर प्रदेश कहना हो तो हम ऊपर तो नहीं कहेंगे ना, हमें उत्तर प्रदेश ही बोलना पड़ेगा। लेकिन अगर हम राजभाषा के रूप में इसकी बात करें तो वहाँ पर हमें संक्षेपों का प्रयोग दिख, दिखेगा, मिलेगा, ठीक है। देखिए जैसे लिखा है नी श्रे ली, तो इसका मतलब क्या है, निम्न श्रेणी लिपिक।
लेकिन हमें अगर बोलना होगा तो हमें पूरा ही बोलना पड़ेगा, हमें नीश रेली से समझ नहीं आएगा। तो ये क्या है, ये राजभाषा हिंदी की एक अन्य विशेषता है। देखिए जैसे द और भ लिखा है तो आम इंसानों की पहुंच से बाहर है ना ये, कि ये क्या चीज़ है, तो इसीलिए कहते हैं कि ये जनमानस की भाषा नहीं है, प्रशासन और प्रशासक के बीच की ही भाषा है। ठीक है, तो द भ का मतलब है दैनिक भत्ता। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं राजभाषा हिंदी की। आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाएं हैं, उनको हम देख लेते हैं चलते चलते। देखिए सबसे पहले आती है इसमें हिंदी, सिंधी, असमिया, उड़िया, तमिल, तेलुगु, बांग्ला, बोडो, डोगरी, मराठी, गुजराती, कन्नड़, कोंकणी, कश्मीरी, मैथिली, नेपाली, पंजाबी, संस्कृत, उर्दू, संथाली, मलयालम और मणिपुरी। तो ये वो 22 भाषाएं हैं जिनको आठवीं अनुसूची में क्या किया गया है, शामिल किया गया है। और आठवीं अनुसूची के साथ साथ ये कहाँ पर है इनका वर्णन, भारतीय संविधान के भाग 17 में। ठीक है, और अनुच्छेद मैंने आपको पहले बता दिया कौन सा, 343 से 351 तक। तो हिंदी तो इसमें है ही है, हिंदी के अलावा 21 और भाषाएं देखिए, तो फिर कुल मिला के ये कितनी हो जाती हैं, 22। ठीक है दोस्तों, तो क्लियर है कि आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं शामिल हैं। अगला हम पढ़ेंगे अब राष्ट्रभाषा। तो हमने राष्ट्रभाषा कर लिया, अब हम राष्ट्रभाषा देख लेते हैं। राजभाषा हमने पहले कर लिया। तो राष्ट्रभाषा के बारे में देखिए क्या कहते हैं, जैसे राष्ट्र की भाषा, मतलब साधारण शब्दों में यूं कहें कि किसी देश की भाषा है ना। लेकिन अब इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं कि राष्ट्रभाषा होती क्या है। ये बोलते हैं कि किसी देश के बहुसंख्यक लोगों के द्वारा बोली जाने वाली भाषा जिसका प्रयोग उस देश के अधिकांश बोली क्षेत्र में होता हो, उसी उस देश की राष्ट्रभाषा कहलाती है। कहने का मतलब क्या है कि जो हमारी राष्ट्रभाषा होती है वो देश में बहुत सारे लोगों के द्वारा बोली जाती है। देखिए यहीं से हमें अंतर पता लग जाएंगे दोनों भाषाओं के कि राजभाषा और राष्ट्रभाषा में क्या अंतर है। पहले हमने राजभाषा पढ़ा तो उसमें क्या था कि वो जनमानस से कटी हुई भाषा थी, कुछ लोगों तक सीमित थी। लेकिन जो राष्ट्रभाषा है वो अधिक लोगों के द्वारा क्या आता है, बोली जाने वाली भाषा है और अधिकतर लोग उसी भाषा का प्रयोग करते हैं। क्लियर है। अगला देखिए कि राष्ट्रभाषा का अर्थ है समस्त राष्ट्र में प्रयुक्त भाषा, अर्थात आम जनमानस की भाषा, ऐसी भाषा जो संपूर्ण राष्ट्र में जन जन के विचार विनिमय का माध्यम हो। मतलब कि वही चीज़ जो बार बार एक ही चीज़ आ रही है कि ये सब सबसे ज़्यादा लोगों की भाषा है और जन जन के विचार विनिमय, विचार विनिमय मतलब भावों और विचारों को अभिव्यक्त कर, करती है ये किसके, आम जनमानस के, है ना। तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, राष्ट्रभाषा। अगला है कि राष्ट्रभाषा शब्द संवैधानिक न होकर प्रयोगात्मक, व्यावहारिक व जन मान्यता प्राप्त शब्द है। तो देखिए पहले हमने क्या पढ़ा कि जो राजभाषा शब्द है उसके लिए संविधान में प्रावधान है, वो एक संवैधानिक शब्द है। लेकिन राष्ट्रभाषा संवैधानिक न होकर क्या है, प्रयोगात्मक है कि लोग जब उसको व्यवहार में लाते हैं तभी उसको नामकरण क्या दिया जाता है, राष्ट्रभाषा नाम दिया जाता है। जनमानस उसको क्या करते हैं, मान्यता प्रदान करते हैं एक तरीके से कि ये अधिक लोगों की भाषा है, इसीलिए हम इसको क्या कहेंगे, राष्ट्रभाषा कहेंगे। क्लियर है दोस्तों कि राष्ट्रभाषा क्या होती है, है ना। सांस्कृतिक जुड़ाव की भाषा इसको कहते हैं। देखिए, जब सब लोग एक तरीके से एक ही भाषा का प्रयोग करेंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि उसमें लोगों में सांस्कृतिक तरीके से क्या होगा, एक तरीके से उनमें एकता देखने को मिलेगी और एक ही भाषा एकता के सूत्र में उनको पिरोने का काम करेगी। संपूर्ण राष्ट्र की संपर्क भाषा, तो जो राष्ट्रभाषा होती है वो सारे राष्ट्र को क्या करती है, एकता के सूत्र में पिरोती है। इसीलिए एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से संपर्क भी अच्छे से साध सकता है। मान लीजिए आप अगर एक जगह से हैं और एक व्यक्ति दूसरी जगह से है, है ना, तो वो अगर वो अपनी बोली में बात करने लग जाएंगे तो हो सकता है कि दूसरे व्यक्ति को वो बात समझ ना आए। लेकिन अगर वो ऐसी भाषा का इस्तेमाल करें जो दोनों वो समझें, तो ऐसी दोनों जो भाषा समझने वाले जो व्यक्ति होंगे तो वैसी कौन सी भाषा होगी, उसी भाषा को क्या कहा जाता है, संपर्क भाषा। वो जब तीसरी भाषा का इस्तेमाल करेंगे ना, दोनों क्या करेंगे, पहले अपनी अपनी भाषा का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन समझ किसी को नहीं आएगा जब तब वो तीसरी भाषा का सहारा लेंगे और वो वही तीसरी भाषा क्या कहलाती है, संपर्क भाषा कहलाती है, जो दोनों व्यक्तियों को समझ आए। अगर हम हिंदी की बात करें तो हिंदी अभी हमारे राष्ट्र की जो है राष्ट्रीय भाषा नहीं बन पाई है, ये चीज़ याद रखना। बहुत सारे लोग देख लेते हैं कि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, लेकिन हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है, क्योंकि संविधान में इसका कहीं भी कोई भी ऐसा प्रावधान नहीं है और इसका वर्णन नहीं मिलता हमें। और बहुत सारे इसके पीछे अलग-अलग लोगों के अलग-अलग मत हैं, इसलिए हम कहेंगे कि जो हमारी हिंदी है अभी वो राष्ट्रभाषा नहीं बन पाई है। अगला देखिए कि लचीलेपन का आधिक्य। जो राष्ट्रभाषा होती है वो लचीली होती है। लचीली वो क्यों होती है? अगर उसमें भी राजभाषा की तरह कठोरता रखेंगे तो वो उसका दायरा भी क्या होता जाएगा, सीमित होता जाएगा। जैसे हमने प्रारंभ में पढ़ लिया था जब हम हिंदी के भौगोलिक ऐतिहासिक स्वरूप की बात कर रहे थे, तब हमने क्या पढ़ा था कि जब वैदिक संस्कृत जो है वो कुछ एक वर्ग की, विशिष्ट वर्ग की भाषा बनकर रह गई थी तो वो सीमित हो गई थी। तो इसलिए भाषा में अगर लचीलापन ना हो तो वो क्या हो जाती है, सीमित हो जाती है। यही लचीलापन, लचीलेपन से अभिप्राय है कि जब मान लीजिए किसी शब्द का अधिक बोलबाला हो रहा हो तो क्या होती है भाषा कि उसको अपने अंदर उस शब्द को आत्मसात कर लेती है और वो उसी भाषा का हो जाता है। तो राष्ट्रभाषा की ये सबसे बड़ी विशेषता रहती है कि उसमें लचीलापन होता है, वो नए नए शब्दों को अपने अंदर समाहित करती जाती है और इसी के चलते वो क्या है, आम जनमानस की भाषा बन जाती है। क्लियर है दोस्तों? आगे हम देख लेते हैं अब राजभाषा और राष्ट्रभाषा में क्या अंतर है।
देखिए इसमें अंतर, जैसे अब अभी हम राजभाषा और राष्ट्रभाषा को पढ़ रहे थे तो बहुत सारे अंतर हमारे सामने उसी वक्त निकल के सामने आ गए थे। अब इनको थोड़ा सा विस्तार से देख लेते हैं। सबसे पहले बोलता है ये कि राजभाषा सरकारी कामकाज की भाषा होती है जिसका उल्लेख संविधान में होता है। क्लियर है। दूसरा है कि राष्ट्रभाषा, राष्ट्रभाषा का संबंध संविधान से नहीं होता। क्लियर है। राजभाषा बुद्धिजीवियों की शिक्षित वर्ग की भाषा होती है, इसलिए इसका दायरा सीमित होता है, जबकि राष्ट्रीय भाषा देश के बहुसंख्यक लोगों की भाषा होती है, इसलिए इसके दायरा विस्तृत होता है। क्लियर है। आगे देखिए कि राजभाषा को समझना कठिन, जबकि राष्ट्रभाषा राजभाषा की अपेक्षा सरल होती है। तो ये चीज़ें हमने पहले देख ली हैं। राजभाषा का देश में बोला जाना अनिवार्य नहीं। तो देखिए ये चीज़ है कि राजभाषा को ज़रूरी नहीं है कि राजभाषा को देश में बोला भी जाए, लेकिन जो राष्ट्रभाषा है वो देश में बोली जाने वाली भाषा होती है। अगर देश में भाषा ही नहीं बोली जाएगी तो वो राष्ट्रभाषा नहीं कहला सकती, है ना। तो अगला है राजभाषा मानक भाषा को ही माना जाता है। मानक भाषा मतलब परिनिष्ठित, जो शुद्ध हो वही भाषा क्या मानी जाती है, राजभाषा मानी जाती है। लेकिन राष्ट्रभाषा में मानकीकरण की आवश्यकता नहीं रहती। ये है एक अगला अंतर। अगला देखिए, राजभाषा में परिवर्तन कम होते हैं, जबकि राष्ट्रभाषा में प्रयोग व व्यवहार के आधार पर परिवर्तन होते रहते हैं। राजभाषा में अभिधात्मकता रहती है, इसलिए इसमें मुहावरों का अभाव रहता है। ठीक है, तो ये हमने पहली इसकी विशेषता पढ़ ली थी राजभाषा की, कि राजभाषा क्या होती है, अभिधात्मक होती है। लेकिन जो राष्ट्रभाषा होती है उसमें संपूर्ण शब्द शक्तियां विद्यमान रहती हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे व्यक्ति मुहावरों में और लोकोक्तियों में बात करने लग जाते हैं, है ना। तो वो क्या है, हम हम इंसान उसको समझ भी जाता है, ठीक है। लेकिन राजभाषा में ऐसा नहीं है, वहाँ पर बिल्कुल सीधी बात आपको कहनी पड़ती है। क्लियर है दोस्तों। तो अगला देखिए कि राजभाषा प्रशास, प्रशासक व प्रशासन के बीच की भाषा होती है, जबकि राष्ट्रभाषा सांस्कृतिक जुड़ाव की भाषा मानी जाती है। ठीक है, एक किसको जोड़ती है, प्रशासन, सरकार और जनता को, एक तरीके से जो सरकार और किसको, प्रशासक और प्रशासन को जोड़ती है। ठीक है, दूसरी भाषा किसको जोड़ती है, दूसरी भाषा जोड़ती है हमें एक दूसरे से, मतलब संस्कृति से, है ना। तो ये है सबसे बड़ा अंतर किसमें, राजभाषा और राष्ट्रभाषा में। क्लियर है। अब हम देख लेते हैं जो राष्ट्रभाषा हिंदी है उसके संबंध में विद्वानों ने अलग-अलग अपने कथन कहे हैं। ठीक है, कि राष्ट्रभाषा हिंदी को ही बनाना है। तो राष्ट्रभाषा हिंदी के संबंध में विद्वानों ने या हमारे जो महान व्यक्ति हुए उन्होंने क्या दिए हैं, अपने अपने कथन दिए हैं। तो देखिए महात्मा गांधी का कथन कई बार एग्जाम में ये पूछा जाता है कि राष्ट्रभाषा के बिना राष्ट्र गूंगा है। हालांकि ये गंगा हो गया यहाँ पर, यहाँ पर इसको ठीक कर लीजिएगा आप कि राष्ट्रभाषा के बिना राष्ट्र गूंगा है।
तो ये किसने कहा था? ये महात्मा गांधी जी ने कहा था। देखिए महात्मा गांधी जी ने ही दूसरा कथन कहा था कि जनता की बात जनता की भाषा में ही होनी चाहिए। तो ये भी इन्होंने किस किस संबंध में कहा था? हिंदी के संबंध में कहा था कि बहुत सारे लोग चाहते थे कि हिंदी हमारी क्या है, राष्ट्रभाषा बने, लेकिन ये हिंदी का दुर्भाग्य है कि अभी तक हिंदी राष्ट्रभाषा न होकर हमारी राजभाषा तक ही सीमित है। ठीक है दोस्तों, अगला है कि हिंदी को गंगा नहीं बल्कि समुद्र बनाना होगा। तो ये कहा था विनोबा भावे जी ने। किसने कहा था? विनोबा भावे ने कहा था कि हिंदी को गंगा नहीं बल्कि समुद्र बनाना होगा। अगला है, भव्य भारत ही हमारी मातृभूमि हरी भरी, हिंदी है हमारी राष्ट्रभाषा और लिपि है नागरी। तो ये कहा था मैथिली शरण गुप्त ने। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण कथन थे। इसके अलावा भी बहुत सारे कथन हैं जो आपको किताबों में मिल जाएंगे। मैंने कुछ एक जो थे उनको ही इसमें रखा है जो हिंदी भाषा से संबंधित थे। तो फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।